नेक्स्ट टॉपिक है Leishmania. इसका किंगडम एनिमेलिया है, phylum Protozoa, sub phylum Sarcomastigophora, class Zoomastigophora, order Kinetoplastida, genus Leishmania. और ये Leishmania जीनस रोनाल्ड रोस ने क्रिएट किया था, species donovani. Leishmania leishmaniasis disease cause करता है और Leishmania क्लोजली ट्राइपेनोसोमा के रिलेटेड है। Leishmania क्या क्या है? ये एक इंट्रासेलुलर पैरासाइट है जो W B C liver cell और spleen cells, bone marrow, lymphatic gland के सेल्स में रहता है। ये क्या है? लेशमानियासिस डिसीज़ में जो वेक्टर है वो ब्लड सकिंग सैंड फ्लाई है जिसका जेनस फ्लीबोटोमस है। और Leishmania काला अजर फीवर कॉज करता है ह्यूमन में, जिसमें स्प्लीन का एनलार्जमेंट होता है और डब्ल्यूबीसी का नंबर डिक्रीज हो जाता है। Leishmania की मॉर्फोलॉजी देखते हैं। Leishmania में दो फॉर्म्स होते हैं, एक तो लेशमानियल फॉर्म होता है, एक लेप्टोमोनाड फॉर्म होता है। जो लेशमानियल फॉर्म होता है वो मैन में प्रेजेंट होता है, इसको एमेस्टिगोट फॉर्म भी बोलते हैं। और जो लेप्टोमोनाड फॉर्म होता है वो सैंड फ्लाई में प्रेजेंट होता है, इसको प्रोमेस्टिगोट फॉर्म भी बोलते हैं। लेशमानियल फॉर्म की जो साइज़ है वो दो माइक्रोन से चार माइक्रोन होती है और लेप्टोमोनाड जो फॉर्म है उसकी लेंथ पंद्रह से बीस माइक्रोन होती है और विड्थ एक से दो माइक्रोन होती है। और ये जो लेशमानियल फॉर्म है वो मैन में प्रेजेंट होता है, मैन के डब्ल्यूबीसी और रेटिकुलो एंडोथीलियल एंडोथीलियल सिस्टम में प्रेजेंट होती है। और ये लेप्टोमोनाड फॉर्म सैंड फ्लाई के मिडगट में प्रेजेंट होती है। लेशमानियल फॉर्म में फ्री फ्लैजेला नहीं होता है, इसमें जो फ्लैजेला होता है वो रिड्यूस्ड होता है और साइटोप्लाज्म में एम्बेडेड होता है। और लेप्टोमोनाड फॉर्म में फ्री फ्लैजेला प्रेजेंट होता है जो लॉन्ग होता है। लेशमानियल फॉर्म में जो न्यूक्लियस होगा वो ओवल होगा और लेप्टोमोनाड फॉर्म में जो न्यूक्लियस होगा वो स्पिंडल शेप का होगा और इलोंगेटेड होगा। मेस्टिगोट फॉर्म में जो फ्लैजेला होता है वो रिड्यूस्ड होता है और साइटोप्लाज्म में एम्बेडेड होता है। और जो फ्लैजेला एराइज होगा वो बेसल बॉडी से एराइज होगा, बेसल बॉडी को ब्लेफेरोप्लास्ट भी बोलते हैं और ये यहाँ से फ्लैजेला एराइज होगा और बेसल बॉडी के नीचे काइनेटोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। और इसमें एमेस्टिगोट फॉर्म में अपन ने देखा जो न्यूक्लियस होता है वो ओवल शेप का होता है और प्रोमेस्टिगोट फॉर्म में जो न्यूक्लियस होता है वो एनलार्ज होता है और यहाँ पे जो फ्लैजेला होता है वो फ्री होता है और लॉन्ग होता है और इसमें भी जो बेसल बॉडी होती है उसके नीचे काइनेटोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। Leishmania की जो सेल मेम्ब्रेन होती है, Leishmania की बॉडी पेलिकल से कवर होती है जो उसकी बॉडी को डेफिनेट शेप देता है। फिर इसमें Leishmania में ये यूनिफ्लैजिलेटेड होता है, एक ही फ्लैजेला प्रेजेंट होता है और वो फ्लैजेला बेसल बॉडी और ब्लीफेरोप्लास्ट से अराइज होता है और उसके नीचे काइनेटोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। जो Leishmania का साइटोप्लाज्म होता है वो होमोजेनस होता है और कलरलेस होता है और ये एक्टोप्लाज्म और एंडोप्लाज्म में डिफ्रेंशिएटेड नहीं होता। इसके साइटोप्लाज्म में microtubules, Golgi body, mitochondria, vacuoles, nucleo nucleus, blepharoplast और काइनेटोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। और इसका जो न्यूक्लियस होता है वो स्फेरिकल होता है, बॉडी के मिडिल पार्ट में लाई करता है और उसके न्यूक्लियस में डिस्टिंक्ट न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होगा और इसका न्यूक्लियस डबल मेम्ब्रेन से कवर्ड होगा। Leishmania में माउथ एब्सेंट होता है और सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन प्रेजेंट होता है। जो गैशियस एक्सचेंज और वेस्ट प्रोडक्ट का एलिमिनेशन होता है वो डिफ्यूजन से होता है और सिर्फ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होता है और वो भी लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिशन से होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। फिर Leishmania की लाइफ साइकिल देखते हैं।
इसमें जो प्राइमरी होस्ट होता है वो मैन होता है और जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो मैन में होता है। सेकेंडरी होस्ट सैंड फ्लाई में होता है जिसको सीसी फ्लाई भी बोलते हैं। इसमें रिजर्वायर होस्ट भी होता है और रिजर्वायर होस्ट मैमल्स होते हैं जैसे डॉग, जैकल्स, ग्राउंड स्क्विरल्स। और रिजर्वायर होस्ट में Leishmania में कोई चेंज नहीं आता। Leishmania का मैन में transmission infected sand fly फ्लियोबोट-, Phlebotomus argentipes के बाइट करने से होता है। जब इन्फेक्टेड सैंड फ्लाई मैन का ब्लड सक करती है तो उसके ब्लड में प्रोमैस्टिगोट फॉर्म को इंजेक्ट करती है जो कि इन्फेक्टिव स्टेज है। ब्लड में कुछ प्रोमैस्टिगोट का फैगोसाइटोसिस हो जाएगा मैक्रोफेजेस सेल्स से और कुछ प्रोमैस्टिगोट रेटिको, रेटिकुलो एंडोथीलियल सेल्स सिस्टम के सेल में एंटर करेंगे, जिसमें spleen, bone marrow, lymph node और लीवर के सेल में एंटर होंगे और ये उन ऑर्गन में एंटर होके प्रोमैस्टिगोट फॉर्म का ट्रांसफॉर्मेशन होगा और प्रोमैस्टिगोट फॉर्म एमेस्टिगोट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी और यहाँ पे ये रेटिकुलो एंडोथीलियल सेल्स में इनका डिवीजन होगा और ये एमेस्टिगोट फॉर्म में बाइनरी फ्यूजन होने से अपना नंबर इंक्रीज़ करेंगे और नंबर इंक्रीज़ करने से ऑर्गन एनलार्ज हो जाएगा, एनलार्ज होने से बर्स्ट हो जाएगा और एमेस्टिगोट फॉर्म का ब्लड में रिलीज़ हो जाएंगे ये, जिनमें से कुछ फ्री एमेस्टिगोट हैं वो फैगो, उनका फैगोसाइटोसिस हो जाएगा न्यूट्रोफिल और मोनोसाइट सेल से। जब सैंड फ्लाई इन्फेक्टेड पर्सन का ब्लड सक करेगी तो उस ब्लड के साथ एमेस्टिगोट फॉर्म और एमेस्टिगोट फॉर्म के साथ साथ जो फैगोसाइटोसिस, फैगोसाइटोसिस किए हुए न्यूट्रोफिल और मोनोसाइट सेल हैं वो ब्लड के साथ एंटर हो जाएंगे और ये सैंड फ्लाई के मिड गट में एमेस्टिगोट फॉर्म ट्रांसपोर्ट, ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे प्रोमैस्टिगोट फॉर्म में। मैस्टिगोट में मल्टीप्लिकेशन होगा लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिशन से और उन, उससे इनका नंबर इंक्रीज हो जाएगा। नंबर इंक्रीज होने पे ये सैंड फ्लाई के दूसरे ऑर्गन्स में स्प्रेड हो जाएंगे एक्सेप्ट सलाइवरी ग्लैंड। और जब ये सैंड फ्लाई ह्यूमन को बाइट करेगी तो ये प्रोमैस्टिगोट फॉर्म का ट्रांसमिशन हो जाएगा और प्रोमैस्टिगोट फॉर्म सैंड फ्लाई के बाइट के साथ ये ह्यूमन बॉडी में एंटर कर जाएंगे। टॉपिक है डमडम फीवर। ये कोज होता है Leishmania डोनोवानी से और यहाँ जो वेक्टर होता है वो फ्लियोबोटमस आर्जेंटिपस होता है। इसको ब्लैक फीवर या काला आज़र फीवर भी बोलते हैं। ये इंडिया, चाइना, मेडिटेरियन कंट्रीज़ और कुछ अफ्रीका के पार्ट्स में होता है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड तीन से छः महीने और कभी-कभी छः महीने से दो साल तक होता है। इसके सिम्टम्स क्या हैं? बॉडी में स्वेलिंग होती है, हाई फीवर होती है और ऑर्गन्स जो रेटिकुलो एंडोथीलियल सिस्टम के ऑर्गन्स है, liver, spleen, lymph node, bone marrow, उनका एनलार्जमेंट हो जाता है और वीकनेस हो जाती है, एनीमिया हो जाता है और स्किन की डार्कनिंग हो जाती है और एडवांस स्टेज में स्किन ड्राई हो जाती है और पूरे शरीर पे पिगमेंटेशन हो जाता है और अल्टीमेटली पेशेंट की डेथ हो जाती है। पेशेंट की डेथ बैक्टीरिया और वायरस से होने वाले सेकेंडरी इन्फेक्शन की वजह से होती है, क्योंकि पेशेंट का जो इम्यून सिस्टम होता है वो बहुत वीक हो जाता है। इसका डायग्नोसिस कैसे करेंगे? ब्लड फिल्म के एग्जामिनेशन से, बायोप्सी से और बायोप्सी और ब्लड फिल्म एग्जामिनेशन से एमेस्टिगोट फॉर्म का डायग्नोसिस होता है। डब्ल्यूबीसी के एग्जामिनेशन से, जिसमें न्यूट्रोफिल का नंबर डिक्रीज हो जाता है और लिम्फोसाइट और मोनोसाइट का नंबर इंक्रीज हो जाता है, और आरबीसी काउंट से, जिसमें कि आरबीसी का नंबर डिक्रीज हो जाता है। इसका ट्रीटमेंट देखते हैं। इसके ट्रीटमेंट में पेंटावेलेंट एंटीमनी कंपाउंड्स जिसकी ड्रग्स यूज़ होती हैं, जिसमें यूरिया स्टिबामाइन कॉमन है।
फिर इसको प्रिवेंट करने के लिए कुछ प्रोफाइलेटिक मेजर्स होते हैं जिसमें फ्यूमिगेशन और इंसेक्टिसाइड का स्प्रे और रिजर्वायर होस्ट को दूर रखना और मॉस्किटो नेट और एंटी रेपेलेंट क्रीम का यूज़ करना। Leishmania की कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ की स्टडी करते हैं, जिसमें सबसे पहले है Leishmania डोनोवानी। इसका प्राइमरी होस्ट मैन, कैट या डॉग्स होते हैं, सेकेंडरी होस्ट सैंड फ्लाई होता है और ये होस्ट के W B C, liver, spleen cell, bone marrow और लिम्फ नोड्स में होता है। इसका ट्रांसमिशन सैंड फ्लाई से होगा और Leishmania डोनोवानी से काला अजर या फिर उसको डमडम फीवर या ब्लैक फीवर भी बोलते हैं और इसके सिम्टम्स होते हैं फीवर, एनीमिया, स्प्लीन के एनलार्जमेंट और स्किन का पिगमेंटेशन। फिर Leishmania इन्फेंटम होती है जो कि बच्चों में होती है सैंड फ्लाई से। सैंड फ्लाई यहाँ पे सेकेंडरी होस्ट होता है और ये होस्ट का जो लोकेशन होगा वो इंट्रासेलुलर होगा, ये भी सैंड फ्लाई से होगा और यहाँ पे जो डिसीज़ होगा कि बच्चों में हो रहा है उसकी वजह से यहाँ पे इसको अपन बोलेंगे इन्फेंटाइल काला अजर और इसमें भी स्प्लीन का एनलार्जमेंट हो जाता है। फिर Leishmania चेगेसी जिसमें प्राइमरी होस्ट मैन है, सेकेंडरी सैंड फ्लाई है, वो ये भी इंट्रासेलुलर होता है, इसका ट्रांसमिशन भी सैंड फ्लाई से होगा और इससे जो डिसीज़ होता है उसको साउथ अमेरिकन काला अजर बोलते हैं और इसके सिम्टम्स काला अजर के सिमिलर होंगे। फिर Leishmania कैनिस जो जिसका प्राइमरी होस्ट डॉग है और सेकेंडरी होस्ट सैंड फ्लाई है, ये भी इंट्रासेलुलर होता है और इसका ट्रांसमिशन भी सैंड फ्लाई से होगा और इस Leishmania कैनिस से विसरल लेशमानियासिस होती है जो कि जिसके सिम्टम्स काला अजर के सिमिलर है। फिर Leishmania ट्रॉपिका जिसका primary host man and dog है और सेकेंडरी होस्ट सैंड फ्लाई है, ये भी इंट्रासेलुलर होती है, इसका ट्रांसमिशन भी सैंड फ्लाई से होता है और इससे ओरिएंटल सोर्स होते हैं, स्किन पे लीजन्स पड़ जाते हैं। फिर नेक्स्ट है Leishmania ब्रेसिली ब्रेसिलिनेसिस जिसका primary host man, cat and dog है, सेकेंडरी होस्ट सैंड फ्लाई है, ये भी इंट्रासेलुलर होती है और ये इंट्रासेलुलर कहाँ होगी, नोज और थ्रोट की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वहाँ पे, और ये भी सैंड फ्लाई से होती है और इससे जो डिसीज़ होता है उसको नेसोफेरेंजियल लेशमानियासिस बोलते हैं और इसमें जो नेसोफेरेंजियल रीजन है वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है।